Adobe ने लॉन्च की कुछ न्यू टर्म्स एंड पॉलिसीज जिसकी वजह से क्रिएटर्स और यूट्यूब कम्युनिटी थोड़ी सी खफा है, सैड है, नाराज है, उदास।
तो उस पर we as industry professional discuss करेंगे कि इसके क्या आगे इंपैक्ट हो सकते हैं एंड क्या चैलेंजेस फेस कर सकते हैं कॉर्पोरेट्स ड्यू टू क्रिएटर्स। हम आपका कंटेंट ओन नहीं करते, एक्सेप्ट का बटन है, डिक्लाइन का बटन ही नहीं। इट्स जस्ट लाइक कि देखो मैं आपके घर में से चोरी नहीं करना चाहता हूँ, बट ये गन है, मेरे को चाबी दे दो।
ये जाने दिया अगर सारे यूजर्स ने तो ये बहुत नॉर्मलाइज हो जाएगा। हाँ अब तो भाई Adobe चुरा रही है तो हम कौन होते हैं, हम भी चुराएंगे, हम भी चुराएंगे, सारे चुराने लगेंगे फिर।
तुम्हारे इंस्पिरेशन से लेके तुम्हारे एग्जीक्यूशन तक सब ट्रेन हो गया, तुम्हारी जरूरत ही नहीं रही।
फिर आर्टिस्ट का कोई काम ही नहीं है, फिर आर्टिस्ट की वैल्यू ही जीरो होगी फिर पाँच साल बाद।
कॉन्टेक्स्ट समझाओ ना मेरे को, तभी मैं बोल रहा हूँ ना डिस्कस करने आएंगे। लाइक उन्होंने ये जो आई थी अभी आंटी, उनकी लॉयर, उन्होंने क्या बोला कि हमारा वो मतलब नहीं था, जबकि वहां पे क्लियरली लिखा हुआ है ना कि हम तुम्हारा कंटेंट ले रहे हैं अ, क्योंकि नेसेसरी है।
हम्म। देखो बेसिकली ये है कि Adobe अपनी जगह पूरा रॉन्ग भी नहीं है बट पूरा राइट भी नहीं है, सीधी सी बात है। कॉज वो कह रहे हैं कि हमें देखो आपके कंटेंट का एक्सेस दे दो, सिंपल बात, बट हम उस उस एक्सेस से हम कुछ गलत नहीं करेंगे, trust us, trust me bro.
हम्म।
तो ये पंगा है ना लोगों का कि people don't trust them enough कि वो उनको सारा एक्सेस दे दे एंड then बस फेथ कर लें कि हाँ Adobe उसको मैनिपुलेट नहीं करेगा। कॉज Adobe ने ब्लंटली लिखा है कि we need access to your content, and उन्होंने ये भी लिखा साथ में कि हम वो कंटेंट को यूज़ करेंगे मशीन लर्निंग के लिए, ठीक है। अब मशीन लर्निंग बहुत बड़ी टर्म हो गई, उसके अंदर आ गया तुम्हारा generative ai, तुम्हारा एल्गो हो गया, देन तुम्हारे फीचर्स हो गए, you I you x हो गया, बहुत सारी चीज़ें आ गई अंडर मशीन लर्निंग जो Adobe यूज़ कर सकता है अपने प्रोग्राम्स को बेनिफिट करने के लिए। एंड जब उन्होंने क्लैरिफाई करा अपने terms को इस वीडियो में जो Adobe ने रिलीज करी अभी दो तीन दिन पहले, उसके अंदर Adobe कह रहा है कि हम generative ai में नहीं यूज़ करेंगे आपका कंटेंट।
हम्म। अरे तो ये सॉर्ट ऑफ वो नहीं हो गया कि ओवर स्मार्टनेस नहीं हो गया Adobe के थ्रू? लाइक बाकी जितने भी ये जनरेटेड मतलब ये वेबसाइट्स थे वो लोग चोरी कर रहे थे ओवरऑल गूगल से किसके भी कंटेंट उठा के वो लोग जनरेटिव फिल्म में अपना डाल के फीड करके अपना दूसरों को बना के दे रहे थे कंटेंट।
हम्म हम्म
इन Adobe वालों को लगा कि हम लोग क्लेम बता देंगे ना कि हम ये कर रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं, वैसे कर रहे हैं, तो हम वो जाएंगे, राइट हो जाएंगे, बट वो बैकफायर हो गया टेक्निकली देखा जाए तो।
हम्म। सो ये है general terms of use and इसके अंदर लोगों को सबसे मेन जो प्रॉब्लम है वो इसी 2.2 से है, our access to our content. And अभी इन्होंने रिसेंटली ही यहाँ पे नया <laughs> लाइक terms को एक्सप्लेन करते हुए एक अलग सेक्शन बना दिया, ठीक है, लाइक अपने आप को जस्टिफाई करने के लिए, no one but you owns your content, हम नहीं ओन कर रहे, ठीक है, but we need access to your content as necessary to operate Adobe application and services.
hmm.
ये कितनी ब्लंट लाइन है, ठीक है, हम आपका कंटेंट ओन नहीं करते, देखो मैं आपके घर में नहीं आना चाहता बट आप मेरे को चाबी दे दो, ये सिंपल वैसी बात है, पता है।
<laughs>
We limit our access to very specific purposes but those specific purposes are not listed here. ये पंगा है।
हाँ वही तो बता देना चाहिए ना अगर कर, कर किस चीज़ के लिए रहा है।
हाँ।
अरे वो क्यों बताएँगे? क्यों बताएँगे वो? उनकी अपनी कंपनी की बात है, वो कैसे वर्क करता है वो हमको क्यों बताएँगे? उनका क्या उन्होंने एल्गो लगाए हुए हैं पीछे उसके जो हमको इतनी बढ़िया जनरेटिव इमेज दे देता है, वो क्यों बताएँगे हमको बताओ?
हम्म।
तो अभी करंट सिनेरियो कैसे है? लाइक अगर हम लोग अपलोड कर रहे हैं हमारी वीडियो एडिट करने के लिए या फ़ोटो एडिट करने के लिए फोटोशॉप भी तो उनको एक्सेस मिल रहा है या नहीं मिल रहा है अभी करंट स्टेज में?
हम्म। वही तो लोग कंफ्यूज है ना। देखो जब तक लोगों ने इस अपडेट पे ट्रांजिशन नहीं करा, एक्सेप्ट नहीं करे टर्म्स, तब तक लोग सॉर्टेड थे, कॉज वो पिछले टर्म्स एंड कंडीशंस चल रही है ना टेक्निकली, तो
हम्म। हम्म।
हाँ।
Adobe लीगली कुछ नहीं कर सकता और पिछले टर्म्स एंड कंडीशन से लोग फाइन थे, ठीक है जी, जितना हम यूज़ करना चाहते हैं उतना यूज़ करें, जितना Adobe को एक्सेस है उतना एक्सेस है, सही है। अभी क्या है, जो इन्होंने सबसे बड़ा ब्लंडर किया वो ये था कि टर्म्स ऑफ कंडीशंस दे दी, एक्सेप्ट का बटन है, डिक्लाइन का बटन ही नहीं, कि या तो तुम सारी टर्म्स एंड कंडीशंस एक्सेप्ट करो तभी तुम्हें एक्सेस मिलेगा, इवन तुम्हारे पुराने डिजाइन्स का, इवन तुम्हारे पुराने प्रोजेक्ट्स का।
हाँ वो तो क्लाउड में ही स्टोर है।
मैं अभी प्रीमियर प्रो पे मेरे सौ प्रोजेक्ट्स हैं जो मेरे क्लाइंट्स रनिंग हैं, एंड मेरे पास एक अपडेट आता है, मेरी जस्ट गलती इतनी है कि मैंने वो अपडेट डाउनलोड कर लिया, एंड now मेरा सारा एक्सेस चुटकियों में खत्म होगा जब तक मैं ये bullish terms and conditions accept नहीं करता हूँ।
एक्सेप्ट नहीं करते।
ये पंगा है लोगों का सबसे बड़ा कि लोगों की फ्री विल मार दी ना। एंड लाइक तुम आगे आने वाली चीज़ों पे कुछ भी रिस्ट्रिक्शन लगाओ, तुम बंदे का ऑलरेडी एग्जिस्टिंग काम कैसे छीन सकते हो?
हम्म। यार ये सारी चीज़ें एप्लीकेबल भी तब होती जब ये कोई फ्री वो होता सॉफ्टवेयर होता कि हाँ अपने मन मर्ज़ी
हाँ।
हम्म।
चला रहे हो क्योंकि तुम्हारा तुम कुछ पे नहीं कर रहे हो हम लोगों को। एड्स वैड्स रन हो रही है जो कुछ भी हो रही है हाँ ओपन सोर्स होता।
ओपन सोर्स होता।
बट तुम पे भी कर रहे हो डाटा भी मांग रहे हो और अपने एआई को खिला भी रहे हो अपना डाटा उसको फ़ीड कर रहे हो अपन ताकि वो स्ट्रांग हो जाए तो हर तरीके से ऑडियंस को ही लूट रही है ना ये तो यूज़र्स को।
हम्म।
क्योंकि यूजर्स यूजर्स Adobe वालों को पे करते हैं कि हमारी सिक्योरिटी के लिए कि भाई तुमने हमको सिक्योरिटी देनी है चारों पासे से तो हमारा कंटेंट सेफ है। उनको पहले अब भरोसा था Adobe के ऊपर कि हमारा कंटेंट इधर उधर यूज़ तो नहीं हो रहा।
हाँ, अब वो ही भरोसा चला गया ना।
अब वो उन्होंने ये गंदी स्टेटमेंट की वजह से सारा भरोसा ही टूट गया उनका।
हाँ।
अब सभी अभी सभी मैंने देखा रिव्यूज़ वो कह रहे हम हम तो जा रहे हैं बाय बाय Adobe वालों को।
लोग लिटरली सोचो किसी कंपनी की रेप्यूटेशन इतनी कैसे गिर सकती है कि लोग कह रहे हैं now it's good to pirate Adobe software.
<laughs> सही है भाई।
Publicly लोग ये चीज अगर स्टेट कर पा रहे हैं that means कि Adobe की जो ब्रांड वैल्यू है बहुत गिर गई है।
उल्टा पायरेसी ज़्यादा बेटर उसमें भी नहीं होगी कि आ, उसमें तो इंटरनेट एक्सेस होगा ही नहीं ना तो डाटा वाटा का सीन ही नहीं होगा ना चोरी करने का उसमें तो।
हाँ, लाइक तुम्हारे पास एक्सेस का कोई इशू ही नहीं है।
हम्म।
बट जो पर वो भी देखो ना पायरेसी अगर दूर रुको जो बड़े क्रिएटर देखो ना जैसे बड़े मूवी क्रिएटर देख लो अगर वो एडिट करेंगे और अगर उनका डाटा लीक हो गया तो
हम्म।
वही तो like piracy is not the last option and like piracy लोग लाइक Adobe किसको करने देता है? जो स्टूडेंट्स हैं या जो जस्ट जिनका पैसा नहीं है। जैसे ही तुम एक कॉर्पोरेशन में आओगे, तुम्हारी रजिस्टर्ड कॉर्पोरेशन है एंड तुम एक ऑफिस स्पेस में यूज कर रहे हो, Adobe को पता है कि तुम्हारा पायरेटेड सॉफ्टवेयर है, वो बंद करवा सकता है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
हम्म।
सेम वेज विद विंडोज, ये जस्ट पायरेसी इसलिए करने देते हैं ताकि तुम अपना सॉफ्टवेयर यूज करके जस्ट लाइक ये क्या कहते हैं कस्टमर्स एक्वायर कर लो, फ्यूचर पोटेंशियल कस्टमर्स कि लोग सीख जाएंगे Adobe पे।
हम्म।
बट जो लोग ऑलरेडी प्रोफेशनली ये चीज़ कर रहे हैं उनके पास तो ऑप्शन है ही नहीं पायरेसी का।
हम्म। इसका सेकंड वाला पैराग्राफ पढ़ना वो मेरे को जेन्युइनली मेरे को पता भी नहीं है लाइक ये अब्यूसिव कंटेंट वाला जो सिस्टम है वो वर्क कैसे करता है।
ये
लाइक कोई भी वेबसाइट के अगर तुम ऐसे अब्यूसिव वर्ड्स लिखोगे या फिर कोई ऐसे अब्यूसिव इमेज इनपुट करोगे तो सामने वाला डिटेक्ट कर लेता है कि हाँ ये वो है अब्यूसिव कंटेंट है या जो कुछ भी है।
हम्म। हम्म।
तो वो डिटेक्ट करता कैसे? उसका मतलब वो रीड तो कर रहा है ना सारे इमेजेस सारे टेक्स्ट जो कुछ भी है।
एग्जैक्टली। जैसे जितने भी तुम्हारे डिवाइसेस है, फ़ोन हो गया, आईपैड हो गया, आईओएस डिवाइस हो गया या एंड्रॉयड हो गए, सारे तुम्हारा कीबोर्ड ट्रैकिंग वगैरह तो सब करते हैं ना, उसी के बेस।
हाँ। कीवर्ड तो फिर भी समझ आता है ना कि तुम सर्टेन वर्ड्स टाइप करके रख दोगे कि अगर वो इंसान ये वर्ड्स टाइप कर रहा है तो वो हट जाना चाहिए। बट
हम्म।
हम्म।
अगर तुम वहां पे इमेज अपलोड कर रहे हो और वो इमेज डिटेक्ट कर रहा है कि नहीं ये सेक्सुअल कंटेंट है या कुछ भी है एक्सप्लिसिट कंटेंट है तो उसका मतलब तो वो पूरा रीड कर रहा है तुम्हारे इमेज।
हम्म हम्म। हाँ, पिक्सल बाय पिक्सल वो पूरा स्कैन करता है उसको।
हम्म।
और मतलब वो भी एआई जनरेटेड रहता है कि उसके पीछे बंदे बैठे रहते हैं जो एक्चुअल देख रहे हैं।
ये कंफ्यूजिंग है। लाइक ये कह रहे हैं कि हम स्टार्ट करते हैं एक ऑटोमेटेड ड्रिवन रिव्यू से, बट अगर हमारे ऑटोमेटेड रिव्यूअर ने कुछ करा, कुछ इशू आया, कुछ फ्लैग हुआ है, कुछ ग्लिच हुआ, तो एक रेगुलर बंदा भी उसको रिव्यू कर सकता है।
हम्म।
तो अल्टीमेटली तो सब मिक्स हो गया ना इसमें।
तो
हम्म।
फ्लैग आ रहा है मतलब वो पहले एआई जनरेटेड तुम लोग ने वहां पे रखा है ना कि तुम्हारा एआई डिटेक्ट करेगा उस चीज को, तो मतलब सब रीड हो रहा है।
हाँ हाँ एग्जैक्टली, यही तो वो कंफर्म नहीं कर पा रहे।
बट ये बहुत ज्यादा वो लगा मुझे कि एक्सेप्ट और डिक्लाइन डिक्लाइन का ऑप्शन नहीं है सिर्फ एक्सेप्ट का, और उसके वजह से तुम लोग ने जो तुम्हारे क्लाउड पे ऑलरेडी स्टोर्ड है
वो उसके ऊपर एक लॉक लगा के छोड़ दिया।
तो या तो तुम सॉफ्टवेयर यूज ही ना करो और जो तुम्हारा पुराना डाटा है वो भी चला जाएगा, या तो तुम एक्सेप्ट करो हमारे terms and conditions.
हाँ। It's just like कि देखो मैं आपके घर में से चोरी नहीं करना चाहता हूँ, बट ये गन है, मेरे को चाबी दे दो।
हम्म।
<laughs> भाई सही है इन लोग की मूव्स।
हम्म।
पता है एक और इशू क्या था लोगों का कि जब Adobe से, ठीक है मेरे को टर्म्स एंड कंडीशन नहीं पसंद आई है, मैं सब्सक्रिप्शन
क्या वो तो होता है।
हम्म।
कैंसिल करना चाहता हूँ, सब्सक्रिप्शन cancellation फीस चार्ज कर रहा है Adobe.
अरे।
अरे what the hell?
मतलब तुमने जब Subscription ली उस टाइम पे तुमसे जो पैसा लेना था ठीक है ले लिया, तुम्हारी अब आगे छः महीने की सब्सक्रिप्शन पड़ी है, तुम उसका रिफंड मांग रहे हो, है ना। छः महीने यूज़ करा, अगले छः महीने नहीं करा, अगला अगर मेरा अगले छः महीने का चार सौ डॉलर बाकी है, दो सौ डॉलर की फीस चार्ज हो रही है।
हाँ।
Adobe वाले आए खुला भाई, हम तो टीकू बदमाश हैं, हम कुछ भी करेंगे यहाँ पे।
कुछ भी कर रहे हैं भाई।
यही ना, यही। एंड ये जो फीस है ये कहीं पे भी मेंशन्ड नहीं थी। बस तुम अगर बहुत डेप्थ में जाके अंदर से अंदर पेजेस खोलोगे, टर्म्स एंड कंडीशंस खोलोगे तो जाके एक छोटा सा कहीं मिलेगा। अगर आप जल्दी सब्सक्रिप्शन कैंसिल करते हो तो कुछ फीस चार्ज हो रही है। Still no exact numbers mentioned, कितनी फीस चार्ज हो रही है।
तो ये जो तीन दिन पहले अभी इनकी लॉयर आंटी आके बोल रही थी ये वो उस उसने किया क्या? वो सिर्फ़ ये पढ़ के चले गई कि तुमको गलत फहमी हुई है?
वही तो ना, ये डैमेज कंट्रोल बहुत गंदा था Adobe का, मेरे को तो जहाँ तक लगता है, कॉज उन्होंने एक्चुअल जो इश्यूज थे लोगों के वो एड्रेस नहीं करे। जस्ट ये बोला देखो हम जो कह रहे हैं ना, हम ये कह रहे हैं
हाँ वही तो बोल रहा हूँ।
<laughs> बस।
वो आके बोल ऐसे लगा कि उसने बोला अरे तेरे को इंग्लिश नहीं आती भाई हमने ये लिखा है तूने पढ़ा कुछ और है। वो ऐसे बोल के चली गई भाई।
हाँ, वर्ड्स घुमा दिए। अभी जैसे जो, अ, रुको चेक करें, यहाँ पे कहीं पे था ना शायद से मशीन, अ, यहाँ पे कहाँ है, इन्होंने मशीन लर्निंग उड़ा दिया अपने वाले में से। पहले पता है जो ये था ना 2.2 सेक्शन, इसमें यहाँ पे मशीन लर्निंग का यूज़ हुआ था कि हम आपका कंटेंट यूज़ कर सकते हैं फॉर मशीन लर्निंग।
हम्म हम्म
एंड जब उन्होंने डैमेज कंट्रोल में बोला था कि हम, अ, नहीं कर रहे हैं generative एआई, मशीन लर्निंग बड़ी टर्म, छोटी सी टर्म generative एआई, हम ये नहीं कर रहे, हम ये कर रहे हैं।
हम्म। <laughs> तो मशीन लर्निंग के लाइक सब पॉइंट्स क्या हैं? क्या क्या आता है उसके अंदर? जनरेटिव एआई हटा भी दो तो और क्या आता है?
Using data algorithms to enable AI to imitate the way that humans learn. And generative AI है उसको लर्न करके कुछ बनाना, मतलब हम रिजल्ट नहीं कर रहे, हम बस ट्रेन कर रहे हैं, मतलब करेंगे नहीं हम, हमने ट्रेन करके रख दिया है बस मॉडल साइड पे, ठीक है, भले उस पर मिलियंस ऑफ डॉलर्स लगे।
ये बच्चे हैं कुछ करेंगे नहीं बस बैठे हैं घर पे भाई। हाँ।
बट अगर देखा जाए तो बाकी सॉफ्टवेयर तो मांगते हैं कि अगर तुमने कुछ बनाया, अगर आप हमको सर्वे, अब अगर हम सर्वे करें आपका डाटा तो हम कर सकते हैं।
सारे सॉफ्टवेयर्स चाहते हैं कि हम डेटा स्क्रैप कर लें लोगों का एंड हम लीगली करें ताकि हमें बाद में कोई क्वेश्चन ना उठाए, ठीक है।
हम्म।
बट पंगा यही है कि जब बाकी सॉफ्टवेयर करते हैं उनकी दस तरह की टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं जिन पे हर एक पे different accept buttons, different decline buttons होते हैं।
हम्म।
इधर Adobe ने क्या करा, एक ब्लॉक दे दिया, ये सब हैं जी मेरी टर्म्स एंड conditions, मानो नहीं तो <laughs>
या तो क्रॉस का बटन ऊपर दे देते कि वहाँ पे चल के भले सॉफ्टवेयर नहीं चालू हो रहा जो डाटा हमारे क्लाउड में अवेलेबल है वो तो एक्सेस करने दो ना हमें।
हाँ, बट स्टिल यही है ना कि अभी भी जो अंडरलाइंग इशू है मेरे ख्याल से वो ये है कि इसके कारण Adobe का स्टॉक प्राइस या मार्केट वैल्यू चेंज नहीं हुई कुछ भी, वो है एज इट इज़ है।
क्यों?
कॉज Adobe को पता है कि वो एक इतनी बड़ी कॉरपोरेशन है, गिने चुने कुछ एडिटर्स या कुछ क्रिएटर्स यूट्यूबर्स अगर एक बार एक बार बॉयल होके बनाते भी हैं कुछ, दब जाएंगे थोड़े टाइम बाद।
हम्म।
इन्वेस्टर मनी है हमारे पास, ठीक है। तो ये लोगों का अंडरलाइंग इशू है कि लोग कॉरपोरेट रूल के अंडर नहीं आना चाहते।
अरे ये तो पॉलिटिक्स हो गई।
अरे पॉलिटिक्स आती है इसके अंदर बहुत ज़्यादा, कॉज अल्टीमेटली हर कंपनी के लिए देखो क्या है मेन ideal state no cost extreme profit है ना?
हम्म।
हम्म।
लेस से लेस कॉस्ट एक्सट्रीम से एक्सट्रीम प्रॉफिट्स तुम आर्टिस्ट को हायर करोगे आर्टिस्ट पैसा चार्ज करेगा आर्टिस्ट के अपने वो होंगे, नखरे होंगे डिमांड्स होंगी।
हम्म।
तुम एआई कर लोगे, वो उसको बना दोगे तो तुमने आर्टिस्ट का नंबर कम कर दिया, थोड़े बहुत डेवलपर्स रखे एंड वो अब कंटेंट बना बना के पुश आउट कर रहे हैं, वो ही आगे जैसे आगे सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहे हैं जनरेटिव एआई यूज़ करके मैजिक सॉर्ट ऑफ़ यूज़ करके चीज़ें बना रहे हैं तो उनको आर्टिस्ट को पे करने की ज़रूरत नहीं है, उनका प्रॉफिट मार्जिन इंक्रीज्ड।
हम्म। यार ये तो मेरे को वही लग रहा है कि हमको तो चलो हम लोग ने स्टार्ट से एक्सेप्ट किया था जो एक साल पहले से लड़ाई चल रही है कि creators versus AI creative people versus AI तो हमें तो लग रहा था कि हाँ भाई एआई हम एक्चुअल क्रिएटर्स यूज़ करेंगे।
hmm.
बट एट सर्टेन पॉइंट मतलब ऐसे भी लोग थे ना जो कंप्लीटली अगेंस्ट थे उस चीज़ के जो ड्रॉ कर रहे हैं बना रहे हैं कुछ भी इलस्ट्रेट कर रहे हैं और उनका डायरेक्ट चोरी हो जा रहा है।
हम्म एग्जैक्टली
अभी वो जिस सॉफ्टवेयर पे ड्रॉ कर रहे थे जिस सॉफ्टवेयर पे कंटेंट बना रहे थे वो खुद एआई को एक्सेस दे रहा है कि ये लेकर जाओ कंटेंट और हमसे पूछ के और हम हम मतलब हमसे पूछ के नहीं मतलब हमें बोल के कि हम तुम्हारा कर रहे हैं या तो हमारा यूज़ करना है तुमको करो ना तो नहीं बाढ़ में जाओ।
हम्म।
तो ये कितना अनफेयर है? ये तो भाई सारी चीज़ें मतलब वो इलॉजिकल बना देगा जैसे इसका क्या होगा? जैसे यूट्यूब पे होता है ये कि तूने मेरा कंटेंट चोरी किया सेम यूज़ कर दिया मैं तेरे को कॉपीराइट कर दूँगा।
कॉपीराइट क्लेमिंग हाँ। हम्म।
यहाँ पे किसी एक इंसान ने बनाया ठीक है एक सर्टेन स्टाइल बनाई। दूसरा इंसान वही फोटोशॉप यूज़ करके जनरेटिव फिल यूज़ करके वही स्टाइल रिक्रिएट कर रहा है। तो जो ओरिजिनल क्रिएटर है वो उसको कुछ बोल ही नहीं सकता क्योंकि वो भी सेम सॉफ्टवेयर पे बनाया उसी के एआई ने बनाया।
हम्म। हाँ ये ऐसी चीज़ होगी जैसे मान लो कि तुम एक पेंटर हो एटीन हंड्रेड नाइनटीन हंड्रेड इमेजिन करो ठीक है अपना टाइम पेंटर पेंटर तुमने इस पेंटर से मांगे अपने ब्रशेस दे दो तुमने ब्रश से कुछ पेंट करा अब तुमने वो ब्रश वापस दे दिया अब ब्रश के पास इतना दिमाग है कि वो जो तुमने पहले पेंट करा था वो अब दोबारा इसको भी बना के दे सकता है।
हाँ। हम्म। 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 हाँ।
तो अब टूल्स में इतनी पावर कहाँ से आ गई?
हम्म।
टूल तो टूल है ना, उसको यूज़ करके कुछ बनता है। वो खुद का दिमाग थोड़ी है ब्रश का, ब्रश पड़े पड़े थोड़ी कुछ बनाने लग जाएगा।
हम्म।
अब इधर ये ये इशू आ गया कि जो ब्रश है वो कह रहा है मैं ही आर्टिस्ट हूँ।
हम्म।
हाँ थिंकिंग कह रहा है ब्रश क्या है मेरे पास ही थिंकिंग है तो मैं ही बनाऊंगा।
हाँ।
अब लोग उसका मिसयूज करेंगे।
हम्म।
इजीली कि कोई भी ब्रश उठा के कुछ भी बना दे रहा बोल रहा है ये मेरा है।
<laughs>
अल्टीमेटली लाइक वही ना कि एक corporate rule and corporate culture से लोग अब समझ चुके हैं, उसको ऑब्जर्व कर चुके हैं कि हमें नहीं चाहिए, हमें थोड़ा इंडिपेंडेंसी और कम्युनिटी चाहिए ताकि हम अपना चीज़ें ओन कर सकें।
मैं लिटरली हैरान हो गया मैं कहा इतने बड़े इतने बड़े बड़े अपडेट आए Adobe वालों के उसका एनहांस स्पीच आ गया ठीक है ए आई वीडियो वाला आ गया फोटोशॉप का तो चलो आया हुआ था वो तो सबको वो तो वायरल बहुत बहुत गया है ना वो अब इन्होंने गंदी सी पॉलिसी निकाल दी तो मूड ही ऑफ कर दिया उन्होंने तो।
हाँ। हम्म। अरे एनहांस स्पीच का सोचो, तुमने अपनी ऑडियो डाली है Adobe के सॉफ्टवेयर में, प्रीमियर में डाली, ठीक है, एनहांस कर दो इसको, उसने वो तुम्हारी रॉ ऑडियो भेज दी क्लाउड पे,
हम्म।
हम्म।
उधर तुम्हारे ऑडियो तुम्हारे जो नेचुरल एक चीज़ है यूनिक चीज़ है उसके बेसिस पे मॉडल्स ट्रेन हो रहे हैं।
हाँ।
Not generative AI not generative AI machine learning
अरे वो देखो वो देखो हमारे जो पर्सनल डॉक्यूमेंट्स होते हैं आधार कार्ड हो गया या और वोटर आईडी कार्ड हो गया अगर हम Adobe एक्रोबेट में ओपन करते हैं तो वो वो भी रीड कर लेगा वो फिर।
हाँ। यही तो लाइक अब उन्होंने क्लैरिफाई कर दिया कि ऐसा नहीं है हम पूरे पूरे गलत नहीं हम नो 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 हम लोकली चीज़ें जो स्टोर हो रही है वो नहीं हम एक्सेस कर रहे।
हम्म।
बट हम क्या एक्सेस कर रहे हैं हम आपको नहीं बता सकते।
तो ये हुआ क्या? लाइक वो ऑलरेडी उन्होंने पहले कंफ्यूज किया। ऐसे भी नहीं कि पहले पहले ये सारी चीज़ें डिस्कस हो जा रहा है उसके बाद ये लोग लॉन्च कर रहे हैं उस चीज़ को।
हम्म।
लॉन्च बहुत पहले कर दिया।
हम्म सीधा सीधा एक अपडेट आया।
उसके बाद लॉयर आंटी आती है वो भी और कंफ्यूज करके चले जाती है। लोगों को पता नहीं है आधे लोग एक्सेप्ट करके बैठे हैं आधे लोग सॉफ्टवेयर नहीं यूज़ कर पा रहे। सारे कंफ्यूज हैं।
एंड लोग इसीलिए तो कह रहे हैं कि हमें ट्रस्ट नहीं है अब तो या तो हमारा ये रोल बैक करो जो भी है इसको हटा दो।
बट अगर रोल बैक किया भी वो करना तो चाहिए और होगा ही ऑब्वियसली बात है जितना मेरे को लग रहा है। उतने में अभी कितना टाइम हो गया? ये तीन चार हफ़्ते हो गए।
तुम्हें लग रहा है रोल बैक होगा?
मेरे को तो लग रहा है और क्या कर सकते हैं अगर इतना बैकलेश आ रहा है।
मेरे को नहीं लग रहा। मेरे को तो बिल्कुल नहीं लग रहा।
अगर ये मुद्दा बने इतना बड़ा लोगों को लाइक अगर उस चीज़ का डेप्थ ही नहीं समझ आ रहा कि तुम्हारे डाटा के साथ क्या हो रहा है।
हम्म।
पर यार हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है क्योंकि Adobe की Adobe की गुडविल ही उसके प्रोडक्ट की वजह से है फोटोशॉप की वजह से है उसकी गुडविल।
हम्म।
अगर उसको कोई यूज़ ही नहीं करेगा तो फिर Adobe वाले क्या करेंगे? मान लो दस साल तुम कह रहे हो जैसे उसका स्टॉक बहुत बढ़िया है उसकी मार्केट वैल्यू बहुत बढ़िया है तुमको क्या पता कि आगे दस बीस साल में उसकी मार्केट वैल्यू कम होगी कि नहीं या बढ़ेगी। वो तो है उसकी फेस वैल्यू तो डाउन होगी अब तो।
आ, ये चेक करके देखो ज़रा। जो ये है ना पाँच दिन पहले एक डिप आया जब लोगों ने पहली बार बात करनी शुरू करी ठीक है?
हम्म।
हम्म।
उसके बाद अल्टीमेटली बढ़ गया प्राइस। बढ़ रहा है अब वो।
कैसे?
स्टॉक प्राइस देख रहे हो तुम?
हम्म।
ये बढ़ रहा है पहले से।
controversy की वजह से?
यस एंड अल्टीमेटली जो तुम कह रहे थे Deepak लोगों के पास सेकंड ऑप्शन मेरे को नहीं लगता इतना ज़्यादा है because बहुत कलेक्टिव एक कंबाइंड स्वीट प्रोवाइड कर रहा है Adobe ठीक है?
हम्म।
DaVinci रिजॉल्व की तरह नहीं है या फाइनल कट की तरह नहीं है कि एक या दो टूल्स हैं तुम्हारे डिस्पोजल पे।
हम्म।
हम्म।
तुम्हारे पास एक होल लाइब्रेरी ऑफ़ टूल्स हैं जिसके अंदर से कई टूल्स ऐसे हैं जो वन ऑफ़ अ काइंड है उनको रेप्लिकेट
हम्म।
हम्म।
नहीं कर सकते हो तुम।
हम्म।
आफ्टर इफेक्ट्स के अंदर बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं तो तुम्हें DaVinci फ्यूजन में नहीं मिलेंगे फाइनल कट के एडवांस फीचर्स में नहीं मिलेंगे।
हम्म।
ऊपर से हम इतना यूज़ टू हो गए हैं प्रीमियर के मतलब वो ये पूरे यूज़र इंटरफेस से कि अब मैं डाविंची यूज़ करने भी जाऊँ तो मेरे को पूरे कोर्सेज वगैरह देख के एटलीस्ट एक डेढ़ महीना लगेगा सीखने के लिए।
हम्म।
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 वो भी देखो ना Adobe की इंटीग्रेशन कितनी बढ़िया है उसकी जो इन्वायरमेंट फ्रेंडली कितनी है और वो जो जो डायनेमिक कितना है उसका वो देखो, हम सीधा रिप्लेस कर देते हैं।
हम्म डायनेमिक लिंक
हम जो आफ्टर इफेक्ट में कोई इफेक्ट डालना हो, अगर हमको कोई फोटोशॉप में एडिट करना, सीधा इंपोर्ट कर कर हम कर सकते हैं।
हम्म। वही ना, एक बहुत बड़ा यूनिवर्स है।
हाँ यूनिवर्स है।
ऐसा तुम एकदम से कह दो कि मैं मूवीज में से मार्वल को हटा दूं बिल्कुल ही, नो मार्वल मूवीज,
हम्म।
हम्म।
भले मेरे को आयरन मैन अच्छा लगता है, ये अच्छा लगता है, बट वो सारे आपस में इतने अच्छे से इंटीग्रेटेड हैं कि तुम उसको नहीं हटा सकते ना एकदम से।
हाँ। हम्म,
सेम Adobe के साथ है।
कचरा हो जाएगा लाइक अगर तुमको इलस्ट्रेट करना है तो दूसरे कौन से सॉफ्टवेयर रहते हैं? प्रोक्रिएट वगैरह?
इलस्ट्रेट के लिए हाँ प्रो देन तुमको एप्पल के साथ लड़ना पड़ेगा। एप्पल तो और बुलिश है तुम्हारे को ले।
हाँ।
दे आर वेरी वो क्या कहते हैं keen on privacy but ultimately सबको पता है एप्पल बहुत बुलिश है, वो तुम्हारे इतनी ज़्यादा नहीं सुनेगा।
हमारा फ़ाइल नहीं hmm.
वो तुमको एंड्रॉयड के दस साल पुराने फीचर्स अब ला के कह रहा है कि ये ले नया फीचर आओ।
अरे उसका तो मेरे को समझ नहीं आया पता है एक सॉफ्टवेयर मतलब वो अपडेट डाल दिया जिसमें तुम क्या कर सकते हो पता है? टॉर्च है ना टॉर्च को वाइड कर सकते हो और नैरो कर सकते हो।
हाँ।
कौन यूज़ करेगा ये मेरे को नहीं समझा। लाइक यूज़ क्या है? ये सिर्फ़ मतलब ऐसा था कि एंड्रॉइड में ये चीज़ नहीं है। मतलब जो इतना लोग वो बोलते थे ना अरे नीड भी नहीं है भाई उस चीज़ की ये कौन कर रहा है?
अरे और ऊपर से ये देखो होम स्क्रीन पे भाई देख मेरा आइकन अब यहाँ से यहाँ जा रहा, ये देख मेरा नोकिया इसमें भी जा।
हाँ। भाई भाई तो एंड्रॉइड छोड़ो लिटरली नॉर्मल फोन्स में भी थे जो ओएस आया था सबका ब्लैकबेरी ओएस नोकिया ओएस जो कुछ भी आया था सब में थे वो।
तभी लोग इतना रिपेल कर रहे हैं इस पूरे सिनेरियो को ना, कॉज लोग चाहते हैं कि हम कॉर्पोरेट्स को एक समझा दें कि दिस इज़ नॉट कूल, ठीक है, कि तुम हमारे आर्ट के साथ, हमारे क्रिएटिव के साथ या इनफैक्ट हमारे प्राइस पैसों के साथ इतना नहीं खेल सकते हो।
हम्म। बट अगर ये जाने दिया अगर सारे यूज़र्स ने तो ये बहुत नॉर्मलाइज हो जाएगा कि हाँ अब तो भाई Adobe चुरा रही है तो हम कौन होते हैं हम भी चुराएँगे हम भी चुराएँगे सारे चुराने लगेंगे फिर बोल के।
हम्म। हम्म। भाई एग्जैक्टली एक बार ये अगर अंडरलाइन गया ना कि चलो ठीक है टेबल के नीचे से निकाल दो, वन ऑफ एक्सेप्शन थी, पाँच साल बाद सारे सॉफ्टवेयर तुम्हें ऐसा ही देंगे, नो डिक्लाइन बटन, एक्सेप्ट और
हम्म।
हम्म।
गो,
कल को
हम्म ऐसा ही
सीधा।
डिवेंसी कल कल को डिवेंसी भी कर देगा फिर।
होता है भाई।
हाँ सारे कर सकते हैं और अल्टीमेटली कंपनी के लिए बहुत बेनिफिशियल है ना। तुम ऐसी टर्म्स डाल दो लोग रिजेक्ट ही ना कर पाए,
हाँ।
हम्म भाई पहले सब लोग समझ रहे थे मार्क जकरबर्ग को अब सारे उसी के नक्शे कदम पे चल रहे हैं।
बेस्ट। <laughs> अरे यही तो जैसे अब हम डिस्कस कर रहे थे कि इतनी सारी चीज़ें, इतने फीचर्स Adobe ने दिए हैं कि हम चेंज नहीं कर सकते, बट क्या वो फीचर्स हमारी ओनरशिप को ओवर पावर कर सकते हैं? मैंने अगर कुछ बहुत दिल से बनाया है एंड देन मैं देखूं कि वो कहीं और यूटिलाइज हो रहा है, बहुत बड़े स्केल पे यूटिलाइज हो रहा है एंड मेरे को उसका कोई क्रेडिट नहीं मिल रहा, क्रेडिट छोड़ो कुछ एट्रीब्यूशन भी नहीं मिल रहा कि मेरा नाम ही बता दिया जाए वहाँ पे,
हम्म। हम्म।
हम्म।
तो मैं नहीं यूज़ करूँगा ना। मैं रादर एक डेढ़ महीने के लर्निंग कर्व पे चला जाऊँगा, दूसरा कुछ ट्राई आउट करने, मैं दूसरा ब्रश उठा लूँगा, ये वाले ब्रश के बाद ज़्यादा दिमाग हो गया।
वही बात है ना।
<laughs>
मेन तो वही है ना यार तुम आर्ट चोरी कर रहे हो लाइक कोई एक छोटी चीज़ नहीं है जा मतलब आर्ट को वो करने के लिए सीखने के लिए सालों लग जाते हैं।
हाँ।
और तुम जब जैसे ही वो आर्ट फिनिश हो जाए हाँ भाई मैंने देख लिया मेरा हो गया मैं सब सीख गया एक सेकंड में।
हम्म।
ये कैसी बात हो गई?
हम्म। तुम अगर प्रीमियर प्रो पे ट्रेन कर दो, भले तुम डेटा मत चुराओ, तुमने अगर कट्स का पैटर्न नोटिस करके ये फाइंड आउट कर लिया कि ये स्पेसिफिक दस एडिटर्स इस तरीके, ये दस बेस्ट एडिटर्स हैं इंडस्ट्री के एंड इन्होंने इस
हम्म।
हम्म।
तरीके से पेसिंग बनाई है एंड then एक नया generative एआई या चलो जनरेटिव एआई मत छोड़ो, नहीं यूज़ कर रहे, मशीन लर्निंग वाला मॉडल उस पर बैठा है एंड then वो सेम पेसिंग कॉपी पेस्ट कर पा रहा है, उसको फंडामेंटल नहीं पता उस पेसिंग का बट वो कर दिया एंड then client आया और वो उसको पैसा देगा कॉज वो सस्ता पड़ रहा है।
हम्म।
यहाँ पर मुझे पता क्या लग रहा है, मुझे अभी अभी थिंकिंग आई कि पता ये क्यों कर रहे हैं, ये हमसे सीख कर ना अपना एक नया सॉफ्टवेयर बना देंगे फुली बी ए आई, चलो जी काम खत्म।
सॉफ्टवेयर नहीं तुम खुद सोचो ना समझो अभी से दो महीने बाद एक नया अपडेट आ रहा है प्रीमियर प्रो पे जहाँ पे वो तुमको टाइप्स ऑफ़ एडिट अपने आप करके देगा कि रिटेंशन एडिट तुम्हें करनी है ऐसे होता है।
हाँ।
ये एडिट तुम्हें ऐसे करनी है ऐसे हो जाती है। भाई शॉर्ट फ़िल्म तुम्हें एडिट करना है ये हो जाता है। वो उसी अकॉर्डिंग तुम्हारा ये दे रहा है।
अभी ऑटोपॉड नहीं आया था, ऑटोपॉड जो आया था जो एक एक
हाँ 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 हाँ, जो
पॉडकास्ट है वो हाँ हाँ हाँ।
करके अपने आप साइलेंसेस काट देता था, ये साइलेंसेस काटने के पीछे का फंडामेंटल क्या ऑटोपॉड को पता है?
साइलेंसर रिमूव कर देता है।
नहीं पता।
नहीं।
नहीं पता।
उसने जस्ट दस सालों का एडिटर जर्नी देखा। अब वो बहुत सिंपल चीज़ है, ठीक है, साइलेंसेस काटना बहुत क्रिएटिव काम नहीं है, बट उसको सीख के उसने अप्लाई करा और जहाँ एक एडिटर पंद्रह वीडियोज एडिट करने का मान लो दस हज़ार रुपया लेता, ऑटोपॉड की सब्सक्रिप्शन आई पचास, ये क्या कहते हैं पाँच सौ रुपये पर मंथ की, ठीक है, उसने करके डन करके दे दिया।
हम्म।
अब क्लाइंट को तो कोई डिफरेंस नोटिस हुआ नहीं, बट इधर जिन्होंने उसको ट्रेन करा दस साल बैठ के, उनको कोई क्रेडिट थोड़ी मिला उसका।
वही बात है। एआई तो वही ना उसका तो बहुत अलग ही है स्केल चीज़ें लर्न करने का।
हम्म।
लाइक वो मैंने चेस का एक देखा था उसको एआई को चेस खेलना नहीं आता बट उसको जीतना आता है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि जितने जितने उसको फ़ीड किए हुए हैं ना गेम्स उसमें सारे जी, जीते हैं सारे प्लेयर्स ने।
हम्म।
तो उसको
हम्म
हाँ।
सिर्फ़ जीतना आता है कि मैं ऐसे ऐसे करूँगा सामने वाला ऐसे ऐसे करेगा तो मैं जीत जाऊँगा।
मतलब उन्होंने तुम तुम्हारे कहने का मतलब ये है कि तुम जो भी चेस प्लेयर के ग्लोबल प्लेयर्स है, एआई ने उसे सीखा है और उसने अपने अपने पर
हम्म। हम्म।
हाँ।
इम्प्लीमेंट कर रहा है कि वो कैसे कर रहा है।
हम्म।
एंड वो चेस प्लेयर्स कभी पूछना वो ट्रेनिंग कितने पैसों की देते हैं, चेस ट्रेनिंग बहुत महँगी होती है।
वही तो बात है। सारे पॉसिबिलिटीज पता है ना उसको कि वो ऐसा चलेगा तो उसके आगे के सौ मूव्स उसको पहले ही पता है।
अरे ये सोचो, जैसे पहले पेंटर्स थे, अब मैं किसी को देख के सीखना चाहता हूँ तो मैं लाइक वो कहीं लाइव पेंटिंग कर रहा है उसको देखूँगा, देन खुद अपना कुछ दिमाग लगाऊँगा इसने पेंट स्ट्रोक क्यों करा यहाँ पे, ऐसे क्यों करा। और एक है कि मैंने उसके हाथ के ऊपर ट्रैकर बिठा दिया, यहाँ पे छोटा सा कैमरा लगा दिया, ये पेंट कितने उस पर हुआ, एंड वो ट्रैकर हटा नहीं सकता बंदा।
हम्म।
प्लस जब मैं देख रहा था तब मैं सिर्फ लाइव क्लासेस में देख सकता था उसको, पेंटर को। अब चौबीसों घंटे जब उसने ब्रश उठाया, ट्रैकर, हर चीज़ ट्रैक हुई।
हम्म।
साथ में उसका वो भी आई मूवमेंट भी ट्रैक हुई, इमोशंस भी ट्रैक हुए थोड़े बहुत, एक्सप्रेशंस भी ट्रैक हुए थोड़े बहुत।
हम्म।
साथ में वो पेंट करते करते दूसरी जगह और क्या कर रहा है वो भी ट्रैक हुआ। तुम प्रीमियर के साथ साथ अगर सोचो लाइक इंटीग्रेटेड अगर हम मान ले एक ब्लॉब ऑफ कॉर्पोरेट कंपनीज बनता है, Adobe track, YouTube track, Google track, Insta और फेसबुक ट्रैक, तुम्हारे इंस्पिरेशन से लेके तुम्हारे एग्जीक्यूशन तक सब ट्रेन हो गया, तुम्हारी ज़रूरत ही नहीं रही।
भाई बस
वो ट्रेन फिर किसके लिए कर रहे हैं फिर? ऑडियंस के लिए कर रहे हैं ना वो ट्रेन ट्रेन।
हाँ।
तो वही तो कह रहा हूँ फिर मैं पाँच छः साल बाद ऐसे ही हो जाएगा फिर जो ए, फिर एक मतलब ए, हाँ हाँ।
हाँ। एक सुपर ऐप आएगा, ये एडिट करना है, अपनी रॉ वीडियो डालो, एडिटेड वीडियो लाओ।
एडिट एडिट फिर आर्टिस्ट का कोई काम ही नहीं है फिर आर्टिस्ट की वैल्यू ही ज़ीरो होगी फिर पाँच साल बाद फिर।
हाँ।
रीजन ही नहीं बचेगा ना फिर वो चीज़ को तुम आर्ट ही नहीं बोलोगे ना तुम लिटरली एक एक कैटेगरीज हटाता जा रहे हो आर्ट में से।
हाँ।
हम्म। और
मेन तो वही पर्पस नहीं है मीनिंग नहीं है तुम सर्च करो वो ये प्रॉम्प्ट डालो वो बना के दे दे रहा है। बाकी जो आर्टिस्ट है उसको पता है कि उसने ये स्ट्रोक क्यों यूज़ किया उसने ये कलर क्यों यूज़ किया उसने ये पूरी डिज़ाइन क्यों यूज़ करके क्या बनाया है।
हम्म।
एआई को नहीं पता वो सिर्फ़ दे रहा है। तो तुम उसको कौन से बेसिस पे जज करोगे? इवन दो ये एआई वाला उससे बेटर है बट उसका पर्पस ही नहीं है कोई उसकी मीनिंग ही नहीं कोई।
अल्टीमेटली तुम अगर अभी तो ठीक है पाँच साल छोड़ो, दस साल छोड़ो, अभी तक आर्टिस्ट रहेंगे मान लो एग्जाम्पल के लिए, ठीक है, वो साथ में ट्रेन कर ही जा रहे हैं, नया चीज़
हम्म।
हम्म।
आ ही जा रही है। अल्टीमेटली जब majority of the percent of content बन जाएगा बाय ए आई, तो एक वो नहीं आ जाएगी, सिंगुलैरिटी नहीं आ जाएगी, ख़त्म। पचास साल बाद अब हमारे पास कुछ नया है ही नहीं बोलने को।
हम्म।
हमारा तो ह्यूमन एक्सपीरियंस है ना, हम तो बहुत सारी चीज़ें डिफरेंट ऑब्जर्व कर रहे हैं, प्लस कुछ थो, थोड़ी बहुत खुद की थिंकिंग लगा रहे हैं, एंड then जाके कुछ क्रिएट कर रहे हैं।
हम्म।
हमारे कुछ गोल्स एम्बिशंस हैं, है ना, जिसको हम लिंक करते हैं अपने डिज़ाइन में, स्टोरी में, एडिट में।
हम्म।
एआई के पास जस्ट एक पर्पस है, टू do the task जो उसको बोला गया है।
हाँ।
हम्म।
तो उसके अंदर आगे जाके ओरिजिनलिटी, यूनिकनेस या कुछ नया इनोवेट करने की क्षमता नहीं रहेगी मेरे ख्याल।
डिस्टोपियन ही है यार ये भी।
तुम्हारा एफिशिएंट हो जाएगा प्रोसेस बहुत ज़्यादा, एक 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 दिन में सौ सौ वीडियोस बन जाएंगी।
तो तुम क्या करोगे? मेरे को तो वही पूरा पर्पस ही नहीं समझ रहा ना।
हाँ करोगे क्या लेकिन उसका?
ऑडियंस पागल हो जाएगी।
क्या पता तुमने प्रोसेस को हटा दिया तुम धीरे धीरे आउटपुट को भी हटा दोगे एआई जनरेटेड कंटेंट भी आ ही रहा है अभी जिस तरीके से आ रहा है हम सिर्फ़ एज अ व्यूअर बन के रह जाएँगे।
हम्म।
तो हम क्या करेंगे?
हाँ।
कंटेंट क्रिएटर्स कौन होंगे आगे जाके? एआई तुम पर्पस ही खत्म कर रहे हो ना धीरे धीरे उस चीज़ का जाके।
वही तो, लाइक कंटेंट का पर्पस तो मेरे ख्याल से अभी भी बहुत रीडिफाइन हो गया है जब से मार्केटर्स घुस गए हैं ना कंटेंट में।
हम्म।
अब कंटेंट का पर्पस वो थोड़ी रहा है।
हम्म।
जैसे सोचो 2005 में यूट्यूब स्टार्ट हुआ था, क्या था कंटेंट का पर्पस? जो हमें ट्रेडिशनल मीडिया पे नहीं दिख रहा है वो हम कुछ बनाएं ऑथेंटिक रॉ, और मैं क्या कहना चाहता हूँ मैं वो बोलूँ।
हम्म।
अब कंटेंट क्या है, आप क्या सुनना चाहते हो, मैं सुनाता हूँ, आओ इधर आओ।
हाँ वही।
हम्म।
बस प्लीज़ करना है पैसे कमाना पूरा बिज़नेस हो गया ना।
हाँ बस आप, आप मेरे को अपनी एक मिनट की अटेंशन दे, एक मिनट की बस।
उसके बाद आप जाओ।
और यूजफुल कुछ नहीं बता रहा भाई, सिर्फ़ वो एक मिनट वेस्ट करके चला जा रहा है। हमें लग रहा है कि हाँ इसने कुछ बोला, क्या बोला पता नहीं, अलग ही सीन चल रहा है भाई। तो खुद वही तो बोल रहा हूँ ना, तुम धीरे धीरे अगर सारा प्रोसेस निकाल दोगे तो एक पॉइंट पे आ जाएगा जहाँ पे तुम्हारा कुछ नहीं होगा, एआई ही एआई बना के अपलोड कर देगा तो तुम्हारा कुछ मूवमेंट ही नहीं है ना। अब यहाँ पे तुम बोल रहे हो कि प्रॉम्प्ट में लिख देता हूँ, आगे जाके प्रॉम्प्ट ही एआई लिख देगा तो तुम क्या करोगे?
हाँ। हम्म लिखता ही है अभी भी।
अभी तुम मूवी बना रहे हो, हाँ
तुम चैट जीपीटी को बोलो generate a prompt for beautiful mountain scenery वो प्रॉम्प्ट लिख देगा वो मिड जर्नी में जाके डालो।
हाँ हाँ वो बना देगा। वो डाल देगा।
आगे जाके दस कंपनीज़ कंबाइन हो गई तुम जस्ट ये बोलो माउंटेन सीनरी अपने आप प्रॉम्प्ट हुआ अपने आप वीडियो अपने आप इमेज बनी इमेज टू वीडियो
हाँ
हाँ।
कन्वर्ट हुई पैरालैक्स आ गया वो वीडियो एडिट हो गई ऑटोमेटिक अपलोड हो गई बस खत्म।
वही तो, अगर कोई स्क्रिप्ट राइटर है उसको मूवी पूरी बनानी है तो वो क्या करेगा? वो स्क्रिप्ट भी इससे लिख देगा, एआई से लिख देगा, वो स्टोरी बोर्ड भी एआई से बना लेगा, वो इमेजेस और म्यूज़िक सारी चीजें जनरेट वगैरह सब कुछ शूट वूट पूरा ये एआई जनरेटेड हो जाएगा और एडिट भी एआई से कर लेगा, अपलोड कर देगा।
हाँ। हम्म।
तो इसमें तूने किया क्या, कहाँ चली गई वो पूरा प्रोसेस जो इंटरेस्टिंग था?
फिर अल्टीमेटली व्यूअर्स भी एआई वाले चाहिए होंगे ना रियल व्यूअर्स देखेंगे ही नहीं।
हाँ बॉट देखेंगे भाई,
वो वोट।
<laughs> व्यू बॉट लगा देंगे थिएटर में।
कृष्णा जो कर रहा है भाई। हाँ।
पर्पस ऑफ़ बीइंग लाइक रहेगा ही नहीं कुछ फिर मेरे ख्याल से। बिकॉज़ मेरे ख्याल से इस टाइम पे जितना मैंने अभी तक लाइफ ऑब्जर्व करी है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है बट एक पर्पस ऑफ़ बीइंग देता है आर्ट हमें कि हाँ तुम एक्सप्रेस करते हो कुछ, तुम कुछ इमेजिन करते हो, कुछ
हम्म।
हम्म।
डिफरेंट सोचते हो, कुछ एम्बिशन होल्ड करते हो। अगर वो है ही नहीं जस्ट मार्केटिंग है तो वो मार्केटिंग मार्केट करोगे किसको?
हम्म।
अगर जिनको मार्केट कर रहे हो उनके ही एम्बिशन नहीं है कुछ, वो क्या खरीदेंगे?
मेरे को बहुत बड़ा मार्जिन यही लगता है कि रादर देन ये हम चिल्ला रहे हैं ना, क्रिएटर्स चिल्ला रहे हैं कि हमारे साथ गलत हो रहा है, ऑडियंस को चिल्लाना चाहिए कि भाई इन दी एंड इफेक्ट तुमको हो रहा है, तुम देखोगे, तुम डिसाइड करोगे तुम क्या देख रहे हो।
ऑडियंस को चिल्लाना चाहिए। हाँ।
तुमको नहीं पसंद है भाई एआई जनरेटेड वॉइस के साथ एआई जनरेटेड इमेज और एआई जनरेटेड स्क्रिप्ट, तुम
हाँ।
हाँ।
स्क्रॉल कर रहे हो, तुम्हें पता नहीं चल रहा भाई क्या हो रहा है। वो सिर्फ वही है, क्या बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं, कैश काउ, कैश काउ वीडियोस है
हाँ कैश काउ वीडियोस हैं।
कैश का वीडियोस।
लिटरली वो पैसा कमा रहा है तुम्हारा टाइम देके।
वही तो लाइक ऑडियंस अभी तक रियलाइज़ नहीं कर पाई ना कि हमारा टाइम इतना वैल्यूएबल है कि अगर हम एक मिनट कहीं पे दे रहे हैं, वो एक मिनट से अगला बंदा एक मिलियन छाप रहा है।
वही।
हम्म।
तो अगर वो एक मिनट में बचा के उसको अपनी ज़िंदगी में यूटिलाइज कर लूँ तो मैं एक मिलियन छाप लूँगा।
हाँ।
एंड पैसा भी छोड़ो लाइक अल्टीमेट हैप्पीनेस या जो भी है, तुम्हारा एम्बिशन वो रीच होगा।
हम्म।
और एक्चुअली में पुराने कंटेंट क्रिएटर्स यही करते थे। पीटर मैकिनन मैं इतना अच्छे से क्यों फॉलो करता हूँ? वो बंदा मेरे को आके कोई हर बार प्रोडक्ट थोड़ी चेप रहा है।
हम्म।
वो बंदा मेरे को बता रहा है कि भाई मेरे को ये शूट करने में मज़ा आता है। मज़ा क्यों आता है? इसलिए आता है। इसका ये रिज़ल्ट निकलता है। इसमें इतना एफर्ट जाता है। मेरा महीना लगा ये डॉक्यूमेंट्री शूट करने में। मेरे को भी लगा ना हाँ अंदर से आया कुछ यार, मैं भी ऐसी तो कुछ डॉक्यूमेंट्री बनाता हूँ। नॉट फॉर द व्यूअर्स खुद के लिए। मज़ा आएगा प्रोसेस में ही शूट करने में। माउंटेन ऐसा दिख रहा है शूट करने में मज़ा आएगा।
जैसे हम पहले इंस्पिरेशन लेते थे कि यार ऐसे उस क्रिएटर ने बनाया देखो कितना बढ़िया, हम भी ऐसे बनाएँगे कि ऐसे आर्टिस्ट भी ग्रोथ ग्रोथ हुए हैं, अब वो हो गए नहीं आर्टिस्ट ग्रो।
हम्म।
हमारा पर्पस पैसा नहीं था ना तभी वही तो बात है ना क्रिएटर्स जितने भी थे अभी तो मेरे को भाई क्रिएटर्स बोलना भी क्रिंज लगता है कि जो बोलते हैं हम क्रिएटर है।
क्रिएटर्स अब वही बिज़नेस ही हो गया वो क्रिएटर बिज़नेस है अब।
हाँ भाई एक्चुअल क्रिएटर्स थे भुवन बाम था वो कुछ बदले में नहीं ले रहा था। कैरी मिनाटी जब सोलह सत्रह साल का था उसको नहीं लगा था कि वो मिलियनर बन जाएगा बिलियनर बन जाएगा सिर्फ़ गेम खेल के। उसका पर्पस था कि मुझे गेमिंग पसंद है मैं खेलूँगा मैं बनूँगा मैं फ़ेमस होऊँगा।
हम्म।
उतना उसको फ्यूचर नहीं पता था क्या होने वाला है।
हम्म।
वो पर्पस था ना उसका।
हम्म।
हम्म।
अगर पैसा पर्पस होता ये जो बना रही है जनरेटेड चीज़ें जो तुम्हारे उसको दिख रही है जो रिटेंशन एडिट कर रहे हैं सबका पर्पस पैसा है।
हम्म।
एग्जैक्टली जैसे अभी भी तुम देखो तुम अगर एक ऐसी रील बनाते हो जिसके अंदर तुम समझा रहे हो ये कोर एडिटिंग फंडामेंटल है इसको इस तरीके से अप्लाई करते हैं ये ये नहीं चलेगी नहीं सुनना।
हम्म।
तुम बोलो कमेंट में प्रीसेट लिखो मैं आपको ये चार प्रीसेट फेंक के मारता हूँ वो मिलियन व्यूज़
हाँ। वही तो बात है ना तुम सीधा रिज़ल्ट चाहिए तुमको सीखना नहीं है how to do this तीस चालीस मिनट का ट्यूटोरियल है हट कौन देखेगा इसको जल्दी कैसे बनाना है इसको ये ऐसे कैसे बनाना है वो देखेंगे।
हाँ वो अगर सारे ही प्रीसेट यूज़ करोगे वो प्रीसेट्स एआई डेवलप करेगा दिमाग लगाओ बेनिफिट किसका हुआ?
वही तो बात है।
कंपनी का।
मेरे को लिटरली लगता है मैं कोई चीज़ कस्टम से बनाता हूँ ना लाइक दो सेकंड का एनिमेशन बनाया था मैंने कल अमृत को दिखाया था कि नीचे से ऐसे कैमरा आ रहा है कैमरा में से लाइट आ रही है लाइट पीछे से पूरा फोकस हो जा रहा है और इंट्रो लिख कर आ रहा है मेरे उसका वीडियो का।
हम्म।
वो बनाने में मेरे को इतना मज़ा आया वो प्रोसेस में मज़ा आया आउटपुट मैंने उससे दस से बीस बार देखा वो तुम एआई से जनरेट कर दोगे क्या?
हाँ।
वो पूरा प्रोसेस क्या?
क्या? हाँ।
वही तो रीजन है।
सेटिस्फेक्शन ही नहीं मिलेगी तुम्हें, जो अंदर से सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगी तुम्हें।
कुछ भी नहीं मिलेगा।
बना लिया यूज़ करके डाल दिया आगे बढ़ो।
अरे कर देंगे यार चेंज, अगर पूरे ऑडियंस और क्रिएटर्स भी कहे ना, मतलब जो है एडिटिंग या क्रिएटिविटी की फील्ड में, आर्ट की फील्ड में, तो
हाँ।
हम्म।
Adobe कर सकता है चेंज।
करना पड़ेगा देन अगर सारे लोग मिलके कहते हैं कि एंड उनको एक्चुअल में यार देखो उनको घंटा फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर उनके सौ यूज़र पचास एक लाख यूज़र भी गए नहीं फ़र्क पड़ेगा।
हम्म।
मिलियंस बिलियंस में यूज़र्स हैं ठीक है। फ़र्क तब पड़ेगा जब मासेस उठ के सब्सक्रिप्शन लेना बंद करेंगे।
हम्म।
जब स्टॉक प्राइस गिरेगा इन्वेस्टर तक बात पहुंचेगी ना कि इन्होंने कुछ ऐसा करा एंड अब ये कंपनी पैसा नहीं बना पाएगी आगे तब जाके इसके ऊपर कुछ मटेरियल इंपैक्ट पड़ेगा मेरे ख्याल नहीं तो तब तक ये सारी हवाई बातें हैं।
हम्म।
हम चाहे जितना मर्जी एआई पे रैंट कर लें बट जब तक वो चीज़ पैसा कमा के दे रही है कंपनी को एंड लोग होने दे रहे हैं वो चीज़ ऑडियंस देख रही है वो चीज़ दिखाओ जनरेटेड एआई कंटेंट हम बैठेंगे एक घंटा रील पे
हम्म।
हम्म।
ठीक है बनाएगा।
सारे बनाएंगे।
मुश्किल हो गया, कॉम्प्लिकेट कर दिया इन्होंने आर्ट को थोड़ा यार, कि सब कुछ हाँ।
कितना सिंपल था चीज़ें यार। लोग बस पर्पस है कि ये मुझे बनाना है इंस्पिरेशन ले रहे हैं खुद का क्रिएट कर रहे हैं स्क्रिप्टिंग कर रहे हैं शूट कर रहे हैं अपलोड कर रहे हैं ऑडियंस देख रही है मज़ा आ रहा है।
हम्म। अब वो अब वो चीज़ ही
अब
हम्म
नहीं होगी।
मज़ा ही नहीं है। अब अगले बंदे को कमाना है पैसा वो कुछ भी डाल रहा है और लालच डाल रहा है उसके अंदर कि हमको रिटेंशन मिल जाए हम भी लाइक इतने ब्रेन वॉश्ड हो गए हैं हमको सिर्फ़ देखना है कुछ भी कंटेंट कंज्यूम करना है हम भी आदत से मजबूर है हमको चाहिए कुछ ना कुछ खुद को फ़ीड करने के लिए तो हम भी देख ले रहे हैं वो बंदा पैसा कमा के निकल जा रहा है फ़ायदा किसी का कुछ नहीं हो रहा हमारा टाइम वेस्ट हो रहा है उसका फ़ायदा हो रहा है पैसा मिल रहा है उसको।
हम्म। और ये लूप कंटिन्यूड रहेगा कॉज कंपनी ने ट्रेन कर लिया मॉडल,
हाँ।
हम्म।
कंपनी बनाती रहेगी दोबारा कंटेंट, तुम बैठ के देखते रहो दोबारा दोबारा।
हम्म कंटेंट भाई पास ही ले लिया।
अरे मेरे को कंटेंट वर्ड ही नहीं अच्छा लगता।
अगर मान लो चलो ऐसा हो भी जाता, ठीक है, वही आर्ट वही रिपीटिंग आर्ट आई जाए आई जाए सामने आई जाए, तो ऑडियंस फिर अगर उसको छोड़, मान लो उसको देखना छोड़ दे फिर।
हाँ। हम्म। यही करना होगा ना। एंड ये आएगा मेरे ख्याल से, एक पॉइंट आ जाएगा। जैसे अभी भी न्यू यूट्यूब वेव शुरू हुई, इंस्टाग्राम रील्स में मेरे को पर्सनली स्लो चीज़ें रिकमेंड होनी शुरू हो गई कि तसल्ली से बैठ के कोई चीज़ें बताई जा रही हैं, तो आ सकता है चेंज।
हम्म।
बट अभी तक मेरे को लग रहा है वो टिपिंग पॉइंट आया नहीं है, अभी वो राइज पे है। बहुत ऑडियंस अभी भी बची है गांव कस्बों की, या फिर इनफैक्ट अर्बन एरियाज में भी ऐसे लोग जो कि अभी भी आ रहे हैं और कि हाँ रील दिखाओ, रील क्या होता है भाई, यूट्यूब क्या होता है भाई।
हाँ।
तो जब तक वो ऑडियंस सारी नहीं आ जाएगी ना, पूरे वर्ल्ड के आठ बिलियन लोग नहीं आ जाएंगे, तब तक वो चेंज तो आना मुश्किल है।
हम्म।
तो तब तक देर हो जाएगा।
तब तक देर हो जाएगी, तब तक लोग ट्रेन इस तरीके से हो जाएंगे जैसे आज हम टी शर्ट खरीदने से पहले ये नहीं सोचते कि ये टी शर्ट इतनी सस्ती कैसे बन रही है, क्योंकि कमोडिटी है।
हम्म।
ये टी शर्ट में आर्ट जो थी वो तो बची नहीं है ना।
हम्म।
मैं खुद बोल रहा हूँ ना कि इवन दो जब हम तीन बैठ के बात कर रहे हैं हमारे हाथ में फ़ोन नहीं है तो हम इस चीज़ के बारे में ये सेंसेस से डिस्कस कर सकते हैं। बट जब मैं अकेला बैठा हूँ मेरे हाथ में फ़ोन है मैं भी एक नॉर्मल ऑडियंस ही हूँ जो स्क्रॉल कर रहा है जिसको कुछ चाहिए टाइम पास के लिए।
हाँ। हाँ।
हम्म।
तो फ़र्क ही नहीं है ना किसमें कुछ भी तो एक हर एक इंसान कैसे अवेयर होगा? है ही नहीं कुछ। यही है जो है।
आंसर ही नहीं है इसका, सिंगुलैरिटी में पहुंच गए बस, खत्म।
जो होना है होने दो भाई कंपनीज़ रूल कर रही हैं मोनोपोली है उनकी होने दो।
Adobe singularity.
Adobe singularity. Solution यही है कि लाइक जितना तुम बोल सकते हो एंड लाइक अपनी कम्युनिटी में एटलीस्ट सोच सकते हो, आपस में डिस्कस कर सकते हो, उतना अच्छा है। तुम जितना खुद रियल रह सकते हो और अपने आसपास के लोगों को रियल रख सकते हो, बाकी सब तो एआई है।
हम्म। भाई एलजीबीटीक्यू वाले लड़ लेते हैं उनमें यूनिटी है हम में नहीं है।
आर्टिस्ट की यूनिटी नहीं है।
भाई ये सेंसर कर देना भाई कैंसिल हो जाएँगे हम लोग ये लोग से। बट अच्छा है हमको दिखाना भी नहीं कौन देखे ऐसा कंटेंट।
इतने एंड तक कौन देखेगा? अभी तक तो चले गए होंगे कोई रील देखने।
<laughs>